Hello friends, welcome to Manzil. ये जो वीडियो है थोड़ी सी इंपॉर्टेंट इसलिए क्योंकि इसमें मैं आपको इंट्रोड्यूस कराऊंगी एक new visa type. We all know कि हमने स्पाउस वीज़ा के बारे में सुना है, ट्रैवल के बारे में सुना है एंड student visa तो हम ऑफ कोर्स सुनते हैं अपने रेगुलर लाइफ में, बट इसके अलावा भी जो है एक वीज़ा है जो कि छोटे बच्चों के लिए मैं कह सकती हूँ अंडर the age of 18 और उससे छोटे या अबव the age of 16। ये बड़ा पर्टिकुलर है जिसे हम कहते हैं चाइल्ड student visa. क्या कंडीशंस हैं, कैसे, कब, हैशटैग क्वेश्चन मार्क, ये सब कुछ हम इस वीडियो में आपके साथ शेयर करेंगे। पर पर्टिकुलरली इस वीज़ा का नाम है चाइल्ड student visa एंड ये uk के लिए है। सो, सबसे पहले मैं आपको बता दूं कि जो ये हमारे पास student visa है इसकी एज लिमिट क्या है कि कितने साल के बच्चे जो हैं इसे अप्लाई कर सकते हैं। As per the name we know this is child student visa. So इसकी जो एज लिमिट है वो स्टार्ट होती है फोर ईयर से और ख़त्म होती है सेवनटीन ईयर्स से। So four year to seventeen years के बीच का जो बच्चा है वो uk के लिए ट्रैवल कर सकता है on the basis of child student visa. And जो बच्चे प्लस टू के बाद वेट करते हैं, अगर पॉसिबल होता है कि वो पहले भी जा जाना चाहते हो बट वो अपने प्लस टू की वेट कर रहे हैं या फिर एटीन प्लस होने की वेट कर रहे हैं, तो ये वीज़ाज़ उनके लिए हैं जो पहले ही वहाँ जाकर शिफ्ट होने वाले हैं। एंड इस वीज़ा के बहुत सारे बेनिफिट्स हैं गाइस, तो अगर आप ये वीडियो देख रहे हो तो लास्ट तक जरूर देखना। So as we all know कि चार से सतारह साल का बच्चा जो है इस वीज़ा के लिए एलिजिबल हो जाता है। अब इसमें मैंडेटरी क्या है, कौन से डॉक्यूमेंट मैंडेटरी है और क्या क्या चाहिए हमें ये वीज़ा लगाने के लिए। सो मस्ट थिंग्स जो हैं वो ये है कि सबसे पहले हमें उसका जो है ऑफ़र लेटर चाहिए। एंड ऑफ़र लेटर किस चीज़ का चाहिए, वैसे हम कॉलेज या फिर यूनिवर्सिटी कहते हैं, बट जो चाइल्ड वीज़ा के लिए जो आ, हमने कैटेगराइज किया है, जो एम्बेसी ने कैटेगराइज किया है, वो है इंडिपेंडेंट स्कूल। वो स्कूल्स होते हैं और उनका ऑफर लेटर जो है वो चाहिए होते हैं as per the instructions. And second जो है वो वो फंड शो करने होते हैं। एंड we all know अगर हम किसी भी कंट्री के लिए जाते हैं, चाहे किसी भी फॉर्म में हो, फंड्स हमें चाहिए ही चाहिए होते हैं। एज जैसे हम कनाडा के लिए जीआईसी करते हैं और इसके लिए भी फंड्स करते हैं, सिमिलरली इस वीज़ा के लिए भी आपको फंड्स चाहिए ही चाहिए। एंड जो थर्ड है consent from your parents and your guardians, कि आपके पेरेंट्स और गार्डियंस को पता होना चाहिए एक एप्लीकेशन जो भी उनकी फॉर्म्स होते हैं उसमें साइन होता है प्रॉपरली आपके कंसेंट कंसेंशुअल बेस पर कि हमें पता है हमारा बच्चा इतनी छोटी एज में बाहर जा रहा है and we all know and ये हमारे अवेयरनेस के अकॉर्डिंग ही जा रहा है। सो ये कंसेंट चाहिए। सो ये तीन डॉक्यूमेंट उन्होंने अभी मैंडेटरी लिस्ट में लिखी है। इसके अलावा जो भी डॉक्यूमेंट होंगे वो एम्बेसी जो है एक बार फाइल लगने के बाद जो है एज़ पर the demand वो मांगती है और उसके अकॉर्डिंग आप दे सकते हो। बट इन शॉर्ट ये है कि इस वीज़ा को लेकर इतनी हर्डल नहीं है, इतना मुश्किल वीज़ा नहीं है और ना ही कोई कॉम्प्लिकेशंस आती हैं।
उसके बाद जो कंडीशंस हैं वो यही है कि अगर 18 साल के ऊपर का बच्चा अगर अप्लाई करता है तो ऑब्वियसली वो student visa की कैटेगरी में जाएगा, चाइल्ड student visa की कैटेगरी में नहीं जाएगा। एंड यहाँ पे अगर मैं बात करूँ, ये जो वीज़ा होती है ये टायर फोर वीज़ा जो कैटेगरी है उसके बीच में आती है। एंड इसके अलग अलग प्रोपोगंडा है, जैसे we all know कि अगर हम कॉलेज के लिए अप्लाई भी करते हैं तो outside UK and you inside UK का अलग अलग होता है उनके। तो हम डिस्कस करते हैं सबसे पहले आउटसाइड uk का। सो, अगर आपने आउटसाइड uk अप्लाई करना है तो जो जब भी आपका सेशन स्टार्ट होगा, जब भी आपका इंटेक स्टार्ट होगा, उससे पहले आपको छः महीने पहले जो है इसके लिए अप्लाई करना है एंड जो आपका रिज़ल्ट है वो थ्री वीक्स के अंदर आ जाएगा। ऑन the other hand जो हमारा इनसाइड uk है तो जो कोर्स स्टार्टिंग डेट है, जो हमारा इंटेक स्टार्टिंग डेट है, उससे पहले तीन मंथ पहले जो है आप अप्लाई कर कर सकते हैं। एंड जो इसका जो डिसीजन वीक होता है, जो रिजल्ट आपको आता है वो एट वीक्स में आता है। अब नेक्स्ट क्वेश्चन आता है कि हम कितने टाइम के लिए इस वीज़ा पे वहाँ जा सकते हैं, रह सकते हैं, ये सब क्वेश्चंस उसके बाद आते हैं। सो, अगर आप under the age of sixteen हो या सोलह साल से छोटे हो तो अगर आपका कोर्स लेंथ है वो अप टू सिक्स इयर्स तक का आपको कोर्स लेंथ मिल जाता है। ऑफ कोर्स अगर आप under the age of sixteen है तो आपको सिक्स इयर्स तक मिल जाता है। प्लस उसके बाद जब आपका कोर्स ख़त्म हो जाएगा तो आपको चार महीने जो है इंसेंटिव के तौर पर मिलते हैं वहाँ रहने के लिए। इन केस आपने जो भी पेपर वर्क करना है, जो भी होता है, उसके लिए आपको चार महीने एक्स्ट्रा मिलते हैं। ये उन बच्चों के लिए जो सोलह साल के नीचे हैं। जो सोलह से सतारह साल के बीच में हैं उनको तीन साल का जो है वो कोर्स लेवल मिलता है, ईयर्स मिलते हैं एंड प्लस फोर इयर्स का यहाँ पे भी इंसेंटिव मिलता है। अब हम क्वेश्चन आता है ये वाला कि कब ट्रैवल कर सकते हैं, लाइक हमारा वीज़ा लग गया, हमारा सब कुछ हो गया, बट ट्रैवल कब कर सकते हैं? तो जैसे कि student visa में होता है, जब भी आपका कोर्स स्टार्ट होगा उससे एक महीने पहले जो है आप ट्रैवल कर सकते हो। एंड उसके बाद आता है कि इसके प्लस पॉइंट्स क्या है। अब यही बात है कि कहते हैं कि इतनी छोटी एज में भेजना या फिर चाइल्ड क्या नॉनसेंस है, ये सारे क्वेश्चंस आते हैं। बट ऐसा नहीं है, अगर इन्होंने ये वीज़ा जो है इंट्रोड्यूस किया है ऑफ कोर्स इसका कोई बेनिफिट होगा ही होगा। तो इसमें इन्होंने सबसे पहले जो है प्लस पॉइंट ये बताया है कि आप जो है अपना वीज़ा एक्सटेंड कर सकते हैं जब आपका ये जो कोर्स पीरियड है वो ख़त्म हो जाएगा, उसके बाद आप अपना जो है वीज़ा एक्सटेंड कर सकते हैं। इसलिए आपको वो जो चार महीने है वो इंसेंटिव के तौर पे मिलते हैं कि अगर आप एक्सटेंड करना चाहते हैं तो वो आपको जो प्रोग्राम है वो मिल जाता है। एंड उसके बाद ये है कि जो सबसे प्लस पॉइंट ये है कि आपका जो चाइल्ड student visa है, अगर आपका जब ये ख़त्म होगा उसके बाद आप किसी भी वीज़ा में इसको कन्वर्ट कर सकते हैं। अगर मतलब लाइक अगर आप वहाँ पे जाके पढ़ रहे हो, आपने एक आधे साल पढ़ लिया, उसके बाद अगर आप स्विच भी करना चाहो वीज़ा तो भी आप स्विच कर सकते हो। सो ये उन बच्चों के लिए जो पहले जाना चाहते हैं और पहले सेटल होना चाहते हैं। इसकी फ़ीस स्ट्रक्चर मैं आपको बता दूं, जो आउटसाइड लंदन है उसको है यूके पाउंड जो है हमारा 348 एंड इनसाइड के लिए 475।
And last but not least जो हमारे कंक्लूजन पॉइंट है वो यही है कि आपको इंडिपेंडेंट स्कूल मिलेगा। आप सोलह साल या उसके नीचे के होते हो तो आपको अलग बेनिफिट है और सोलह से सतारह वालों का अलग बेनिफिट है। एंड सबसे इंपॉर्टेंट जो वर्किंग आवर्स ये है कि आपको जो पार्ट टाइम वर्क है वो एक वीक में टेन आवर्स मिलेंगे एंड अगर आपकी वेकेशंस चल रही हैं तो आपको फुल टाइम जो है वो वर्क का परमिशन मिलता है। सो I think आपको जो चाइल्ड student visa सुनने में अच्छा लगा होगा, बट आपको अगर इसकी डिटेलिंग जाननी है तो हमें नीचे दिए गए नंबर्स पर कॉन्टैक्ट भी कर सकते हैं या फिर हमारे ऑफिस भी रीच कर सकते हैं। Thank you guys.